नमस्कार, मैं हूं जैनिश मसीह और आपका स्वागत है Public Asia News में। Hamirpur से एक ऐसी खबर सामने आई है जिसमें बदले की आग को बुझाने के लिए हैवानियत को अपनाया गया। आपको बता दें, जिले में भरुआ सुमेरपुर थाना क्षेत्र के एक गांव में चचेरी भतीजे के साथ दुष्कर्म करने वाले आरोपी से बदला लेने के लिए पीड़िता के चाचा ने उसकी बहन के साथ ही दुष्कर्म कर डाला। पुलिस ने पीड़िता की तहरीर पर मुकदमा दर्ज कर आरोपी को गिरफ्तार किया है। थाना क्षेत्र के एक गांव में बीते तीन मार्च को विवाहिता से गांव निवासी युवक ने छेड़खानी की थी। पुलिस ने धारा तीन सौ चौवन के तहत मुकदमा दर्ज किया था, मगर अदालत में पीड़िता ने बयान देते हुए दुष्कर्म करने का आरोप लगाया। पुलिस ने दुष्कर्म की धारा बढ़ाते हुए आरोपी युवक को 6 मार्च को गिरफ्तार कर जेल भेजा था। चचेरी भतीजी के साथ दुष्कर्म की घटना से आक्रोशित चाचा ने आरोपी से बदला लेने के लिए उसकी विवाहित बहन के साथ दुष्कर्म कर दिया। पीड़िता ने पुलिस को बताया कि आरोपी के पास उसका फोटो और वीडियो था। वायरल करने की धमकी देकर 3 मार्च को रात में घर की छत पर बुलाकर हैवानियत की। पीड़िता की तहरीर पर पुलिस ने 14 मार्च को आरोपी के खिलाफ मुकदमा दर्ज किया। पुलिस ने आरोपी को सोमवार को गिरफ्तार कर अदालत में पेश किया, जहां से उसे जेल भेज दिया गया। थाना अध्यक्ष राकेश कुमार ने बताया कि पीड़िताओं की तहरीर और बयानों के आधार पर मुकदमा दर्ज किया गया है। दोनों आरोपियों को गिरफ्तार कर जेल भेजा जा चुका है। ऐसे ही तमाम खबरों के लिए देखते रहें Public Asia News. धन्यवाद।